भारत चीन तनाव के मुद्धे पर संसत में सर्वदलिये बैठक हुई सर्वदलिये बैठक के एक घंटे से ज्यादा देर तक चली जिसमें कॉंग्रेस, टीमसी, जेडियू और डीम के समेट कई दल शामिल हुए केंद्र सरकार ने विपक्ष्षी दलो को LSE के हलात के बारे में जानकारी दी सूत्रों के मुताबिक रक्षा मंतरी आज 12 बजे राजसभा में बयान देंगे सरकार और विपक्ष्ष के बीच आम सहमती बन गई है इसे पहले राजसभा में एक सवाल के लिखे जवाब में केंद्रिय ग्रे राजमंतरी नित्यानंदराय ने कहा कि पिछले छे महीने में भारत चीन सीमा पर घुसपैट का कोई मामला सामने नहीं आया है वहीं भारते सीमा पर पाकिस्तान की तरफ से 47 बार घुसपैट की कोशिश हुई है ग्रे राजमंतरी नित्यानंदराय ने सदन को ये भी बताया कि सीमा पर घुसपैट रोकने के लिए सेनकों की तैनाती बढ़ाई गई है वहीं खूफिया तंतर को और मजबूत किया गया है वह उस पैटियों के खलाफ एहतियाती कारवाई भी की जा रही है चीन के सरकारे अखबार ग्लोबल टाइम्स ने फिर भारत को गीदर भप की दी लेकिन चीन के दुष्परचार पर भारती सेना ने पलटवार किया है देखिये पूरी खबर एक मिनट में चीन के साथ जारी सीमा विवाद पर भारत का रुख काफी आकरामक है रक्षा मंतरी राजनात सिंग ने साफ तोर पर चीन को भारत के साथ सीमा संजोते का उलंगन करने के लिए जिम्मेदार ठहराया है वहीं रक्षा मंतरी के बाद चीन पूरी तरह से बौखलाया हुआ है उसकी इसी बौखलाहट का असर चीन के सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स में दिखा ग्लोबल टाइम्स ने लिखा कि भारत के रक्षा मंतरी का बयान उपसाने वाला है ग्लोबल टाइम्स ने दावा किया कि भारत कठोर रवया अपना रहा है और दोनों देशों के बीच ये तनाव आने वाले ठंड के महीनों तक जारी रह सकता है उसने कहा कि चीन की सेना को सर्दियों के मौसम तक गतिरोज के जारी रहने की स्थिति के लिए तयार रहना चाहिए चीन की मीडिया में भारतिय सेना की अधूरी तयारियों के दावेवाली भ्रामक खबरे भी चलाई जा रही है जिसके बाद भारतिय सेना ने भी पलटवार किया है भारतिय सेना ने कहा कि वो किसी भी स्थित में सामरिक हालाद से निपटने में पूरी तरह से तयार है अगर सरदी के मौसम में जंग के हालाद बने तो चीन के सामना सक्षम और सरशक्स भारतिय सेना से होगा वहीं भारत से अर मोर्थ से पर पिट रहे चीन का जासूसी कांट सामने आने के बाद भारत सरकार ने इस पर कड़ा एतराज जताया है बस साट सेकंड्स में जानिये भारत ने चीन को क्या संदेश दिया प्रधान मंतरी नरिंद्र मोदी और राश्रपती रामनात कोमिन समेद देश के जाने माने लोगों की जासूसी करने के मामले पर भारत सरकार ने चीन से कड़ा एतराज जताया है विदेश मंतराले ने जासूसी का मामला चीन के राज़ूत के सामने उठाया चीन ने इसके जवाब में कहा है कि जेनुआ एक नीजी कमपनी है और उसने अपनी बात सारजनिक तौर पर सामने रखी है बताय जा रहा है कि कॉंग्रेस सांसत केसी वेंडू गोपाल ने सरकार से लोगों के डेटा को चीन के जासूसों से बचाने की मांग की थी जिसके जवाब में विदेश मंत्री एश जैशंकर ने उन्हें ये जानकारी दी एलेशी पर भारत चीन तनाव के बीच जासूसी की खबरे दोनों देशों के बीच भरोसा और कमजोर करने वाली है दरसल अंग्रेजी अखबार इंडियन एक्स्प्रेस के रिपोर्ट के मताबिक चीन के कमपनी जेनुआ भारत में दस अजार लोगों की जासूसी करवा रही है जी न्यूस के एडिटर इन चीफ सुधीर चौधरी का नाम भी इस लेश्ट में शामिल है वहें लंबे समय से सयुक्त राष्ट सुरक्षा परिशद के विस्तार की मांग हो रही है लेकिन इसकी धीमी प्रक्रिया को लेकर अब IBSA ने सवाल उठाए हैं क्या है पूरी खबर देखे एक मिनिट में IBSA यानि भारत, ब्राजील और दक्षिन अफरीका के संगठन ने संयुक्त राष्ट सुरक्षा परिशद के सुधार की धीमी गती पर नाखुशी दाहिर की है और इसके विस्तार को जल्द पूरा करने की मांग की है भारत ब्राजील और दक्षिन अफरीका ने साजह बयान में कहा कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो अंतराश्ट्रे शांती एवंग सुरक्षा के लिए गंभीर परिनाम हो सकते हैं यह बयान तीनों देशों के विदेश मंत्रियों की वीडियो कॉन्फरेंस के बाद जारी किया गया बैठक के अध्यक्षता विदेश मंत्रिय एस जैशन करने की भारत ब्राजील और दक्षिन अफरीका लंबे समय से स्युक्त राश्ट्र सुरक्षा परिशद के स्थाई सदस की वकालत भी करते रही हैं अब IBSA ने भी सुरक्षा परिशद में और स्थाई सदस्य के रूप में भारत के निर्वाचन का हवाला देते हुए UNSC के विस्तार की वकालत की है IBSA के बयान में कहा गया है कि भारत इस मंज पर एक मजबूत आवाज होगा और वो सुर्ट राश्ट्र चाटर के मुताबिक नियम आधारित व्वस्था का रक्षक बना रहीगा हिंद महासागर में अफरीकी देश जिबूती के जरीए भारत ने किस तरह चीन की गेरबंदी को कमजोर किया है 60 सेकंड्स में आपको बताते है भारत परिवक्षक के रूप में जिबूती कोड अफ कंड़क्ट से जुड़ गया है माना जा रहा है कि इससे हिंद महासागर क्षेत्र में रणनीतिक तोर पर भारत और मजबूत होगा जिबूती कोड अफ कंड़क्ट या जद्दा अमेंडमेंट दरसल लाल सागर, अधन की खाड़ी और अफ्रीका के पूर्वी तर्ट से सटे 18 सदस से देशों का संगठन है जिसके जर्ये ये देश समंदर की चुनोतियों से रिपटने की कोशिश करते है विदेश मंतराले ने कहा कि 26 अगस्त को इस संगठन की डिजिटल बैठक के बाद भारत परिवक्षक के रूप में इससे जुड़ा है भारत, जापान, नौर्वे, बृतेन, अमेरिका के साथ इस संगठन में परिवक्षक के रूप में शामिल हुआ है इस संगठन से भारत ऐसे समय में जुड़ा है जब हिंद महासागर ख्षत्र में चीन अपना सैने प्रभाव बढ़ाने के लिए संगठित प्रयास कर रहा है अफ्रीका का ये छोटा सा देश जिबूती, चीन और अमेरिका समय दुनिया के कई बड़े देशों के दिल्चस्पी का केंद रहा है चीन ने यहाँ अपना सैने अड़ा भी बना रखा है आज प्रधान मंत्री नरिंगर मोदी का सत्तरवा जन्म दिन है बीजेपी पूरे देश में इसे विकास के रूप में मना रही है और सेवा सप्ता के तौर पर इसे मनाया जा रहा है राश्र के प्रहरी, राश्र के सेवक और राश्र के निर्माथा प्रधान मंत्री नरिंगर मोदी आज सत्तर साल के हो गए प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी के जन्म दिन को बीजेपी पूरे देश में सेवा सप्ताः और आत्मिर्भर भारत सप्ताः के तौर पर मना रही है देश के अलग-अलग हिस्सों में बीजेपी कारेकरता लोगों की मदद कर रहे है बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडड़ा ने पार्टी मुख्याला में प्रधान मंत्री के जीवन से संबंधित एक प्रदर्शनी का भ्यूद घाटन किया पटना में बीजेपी कारेकरताओं ने सत्तर पेड़ लगाए सभी कारेकरताओं ने पर्यावरण को बचाने का संकल किया जैपूर में बीजेपी ने दिव्यांगों को ज़रूरी उपकरन बाटे वारानसी में बीजेपी ने सच्छता अभियान चलाया यूपी सरकार में पर्याटन मंत्री नील्ट में शामिल हुए उतर प्रदेश के अमरोहा में बीज़पी कारेकरताओं ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी के जन्सपता के मौके पर ज़रुवतमन लोगों को सो चश्में बाटे दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने दिल्ली दंगो की साज़िश को लेकर चार्शीट दाखिल कर दी है चार्शीट में कौन-कौन आरोपी है बस एक मिनिट में आपको पूरी खबर बताते हैं दिली पुलिस की स्पेशल सेल ने कड़कर डूमा कोट में दिली दंगो की चार्शीट दाखिल की है 10,000 से अधिक पेज की चार्शीट में 15 आरोपियों के नाम है जिन पर दंगे भड़काने का आरोप है आरोपियों में खालिद सैफी, मिरान हैदर, इश्रजहां उर्फ पिंकी, सफूरा जरगर, गुलफिशा खातून उर्फ गुल, ताहिर हुसेन, शहदाब एहमद, आसिफ इकबाल तनहा, शिफाउर रह्मान, दिवांगना कलिता, नताशा नर्वाल, अतर खान, सलीम मलिक उर् उक्थाम अधिनियम, आईपीसी और शहस्तर अधिनियम के तहट केस दर्च किया गया है। ग्रिः राजमंत्री जी कृषण रेड़ी ने संसद में जो जानकारी दी है, उसके मताبिक देश के 12 राज्यों में आईएस आईएस का नेट्वर्क सकुरी ए है। ग्रिः राजमंत्री के मताबिक ये खुलासा नाईएं की जाच से हुआ है। ग्रे राज्यमंत्री ने बताया कि एनाये ने दक्षिन भरतिय राज्यों में आईसाये से जुड़े लोगों पर 17 केस दर्च किये हैं जिनमें तेलंगाना, केरल, आंधरप्रदेश, करनाटक और तमिलनाडू से 122 आरोपी गिरफ्तार किये गए हैं रायसभा में एक सवाल के लिखे जवाब में केंद्रिय ग्रे राज्यमंत्री जी कुशन रिड़ी ने बताया कि एनाये की जांच में पता चला है कि इसलामिक श्टेट दक्षिन के कई राज्यों के अलावा महराश्र, पश्रमंगाल, राजस्थान, बिहार, उतरप्रदेश, मध्रदेश और जम्मो कश्मीर में सबसे अधिक सक्रिये हैं भारत में अपनी आतंकी विचारधारा की घुसपैट के लिए आईएस-ाईएस के आतंकी सोशल मीडिया का सहरा ले रहे हैं हालाकि सुरक्षा जंसिया अपनी कड़ी नजर बनाये गुए है और आरोपियों पर क मंगाल की तुरना कश्मीर से कर दी बीजेपी सांसाद लॉकेट चटर जी ने पश्मंगाल में कानुन विवस्था के खराब इस्थिति के दावा किया लॉकेट चटर जी के कहना था कि दंगे जैसे इस्थिति में भी ममता सरकार मूग दर्शक बनी रहती है लॉकेट चटर जी यही नहीं रुकी उन्होंने कहा कि लॉकडाउन के वक्त हुगली में दंगा हो गया कुछ लोगों ने कहा कि वो कोरोना टेस्ट नहीं करवाएंगे फिर मतबेद इतने बढ़े कि तीन दिन तक दंगा हुआ लॉकेट चटर जी इसके लिए सीधे तौर पर टीम्सी को जिम्मेदा ठहराती अब साथ सेकेंड में आप ये भी समझेए कैसे सूपर पावर अमेरिका इस समय दो त्रासदियों से गुजर रहा है अब आप साथ सेकेंड में समझेए की कैसे सूपर पावर अमेरिका इस समय दो त्रासदियों से गुजर रहा है अमेरिका का एक हिस्सा आग की लप्टो में जल रहा है तो वहीं एक हिस्से में पानी मुसीबत की वज़य बना हुआ है कैलिफोनिया के जंगलों में आग लगने से पिछले महीने कम से कम 19 लोगों की मौत हो गई कैलिफोनिया के डिपार्टमेंट आफ फरस्ट्री आफ फायर प्रोटेक्शन के अनुसार आग से राज्य में 32 लाख एकर जमीन जल गई और 4000 स्ट्रक्चर जल कर नश्ट हो गए सैन फ्रिंसिस्को के उतर पूर्वी हिस्से में आग यहां रहने वाले कई समोदायों के लिए खत्रा पैदा कर रही है तेज हमाओं के साथ की आग परवधी क्शेत्र और सूखे इलाके के 25 मील क्शेत्र को अपनी चपेट मे ले जुकी है वही तुफान साली 85 मील प्रती घंटे की हवा की गती के साथ उतर खाडी तटकी और बढ़ रहा है ये अनुमान लगाया जा रहा है कि ये घंटक तुफान में तबदील हो सकता है ये तुफान के साथ बारिश और दो फीट तक बाढ़ ला सकता है साली तुफान के मद्दे नजर लुईजियाना, मिसिसिपी और अलबामा में सोमवार को एमर्जंसी कोशित कर दी गई है